Hello and welcome to the Polity Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस current affairs की वीडियो में हम लास्ट वीक मतलब सत्ताईस मई से लेकर एक जून के बीच में पॉलिटी के सेक्शन में जो भी करंट की इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई हैं उनके ऊपर नज़र डालेंगे। सत्ताईस मई के पहले की छब्बीस तारीख तक की जो न्यूज़ है हमने लास्ट वीक थर्सडे को कवर कर ली थी। आज हम इस पर्टिकुलर वीक की घटनाओं पर नजर डालेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम let's have a news at a flash की क्या क्या इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई। सबसे पहले राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण, जी हाँ, नेशनल अचीवमेंट सर्वे दो हज़ार इक्कीस का रिपोर्ट जारी हुई है। क्या है ये रिपोर्ट और इसमें क्या आंकड़े सामने आए हैं उस पर नजर डालेंगे। दूसरी न्यूज़ नदी थ्री नाम के एक कॉन्फ्लुएंस, एक समिट से संबंधित है जो गुवाहाटी में आयोजित की गई। नदी थ्री क्या है और इसका पर्पस क्या है उसे देखेंगे। तीसरी news International Day of United Nations Peace Keeper, अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र संघ जो शांति रक्षक हैं उनका दिवस मनाया गया उनतीस मई को, उसके बारे में उसके बैकग्राउंड और डायनेमिक पार्ट को देखेंगे। और लास्ट न्यूज़ है भारत जापान द्विपक्षीय सुरक्षा और रक्षा सहयोग। तो क्वाड मीटिंग के टाइम ही आपको बताया था मैंने कि बायलेटरल टॉक्स भी हुई थी कुछ देशों की जो क्वाड में शामिल हैं, तो उसी में एक इंडिया और जापान की भी मीटिंग हुई थी, उसके क्या क्या मेन आउटपुट्स रहे उस पर नजर डालेंगे। तो ये चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं जिसको आज हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पहले इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर बढ़ते हैं और वो है नेशनल अचीवमेंट सर्वे। तो राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण, नेशनल अचीवमेंट सर्वे, क्या है ये सर्वे? दरअसल ये एक तरह का एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा आयोजित किया गया सर्वे है जो एक इस बार त्रैमासिक रहा, यानी तीन ईयर का सर्वे किया गया, जो ये आंकता है कि स्कूल एजुकेशन कितनी प्रभावी साबित हो रही है, how effective is school education. इनके आंकने का तरीका सिर्फ स्कोर कार्ड नहीं होता, सिर्फ ये नहीं कि स्कूल के बच्चों को इतने परसेंटेज मिले। इस पर्टिकुलर आकलन में हर एक स्कूल कहाँ पर सिचुएटेड है, वहाँ पे पढ़ने वाले बच्चे किस तरह के बैकग्राउंड के हैं, चाहे उनका जातिगत बैकग्राउंड हो, चाहे उनका इकोनॉमिक बैकग्राउंड हो, चाहे वो अर्बन एरिया के हैं, रूरल एरिया के हैं, ऐसा बैकग्राउंड हो, मतलब उनका बैकग्राउंड क्या है, उनको फैसिलिटीज़ क्या क्या मिल रही हैं और उसके बाद उनका परफॉर्मेंस कैसा है और वहाँ पर क्या क्या और बुनियादी चीज़ों की ज़रूरत है उनके परफॉर्मेंस को बेहतर करने के लिए, इस पर यह एक्चुअली सजेशन देती। समझ में आ रही बात? तो एजुकेशन मिनिस्ट्री इसको कंडक्ट करवाती है, जिसका मेन पर्पस ये है कि वो जिस भी तरह का एक ढांचा बनाई है स्कूल एजुकेशन का वो कितना प्रभावी। और इसको आंकने के बहुत सारे पैमाने हैं, सिर्फ इस इस आ, इस बात पर आंका नहीं जाता कि कौन सा स्कूल के रिजल्ट सबसे अच्छे आए, वो रिजल्ट के पीछे एफर्ट्स क्या क्या हुए, कौन कौन सी नई योजनाएं लाई गई हैं, उन स्कोर कार्ड या उन रिजल्ट्स को जो देने वाले हैं वो बच्चे किस तरह के बैकग्राउंड के हैं, तो हर तरह के फैक्टर यानी बियॉन्ड स्कोर कार्ड जाकर के ये लोग सर्वे करते हैं। ठीक है, तो बस उसी की रिपोर्ट सामने आई है। इस सर्वे के बारे में कुछ बेसिक बातें यहाँ पर भी आपको लिखी मिलेंगी, बेहतर है हम एक बार इसको रीड कर लेते हैं। तो देखिए, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण N A S दो हज़ार इक्कीस की रिपोर्ट जारी करी है। ये एक त्रैवार्षिक सर्वेक्षण है, जैसे कि मैंने कहा कि तीन वर्षों का एक साथ ये सर्वे किया गया। नवंबर दो हज़ार एक दो हज़ार इक्कीस में आयोजित किया गया था, जिसकी रिपोर्ट अभी आई। इसमें कुछ सैंपल स्कूल्स और स्टूडेंट्स जो हैं उनके ऊपर सर्वे किया गया, जिसमें सात सौ बीस जिलों के एक लाख अठारह हजार स्कूल जो थे वो शामिल थे और करीब चौंतीस लाख छात्रों के ऊपर ये सर्वे किया गया, चौंतीस लाख स्टूडेंट्स के ऊपर ये सर्वे किया गया। इसके मकसद के रूप में चौथा पॉइंट पढ़िए, ये शिक्षा प्रणाली के सीखने के परिणामों और स्वास्थ्य का आकलन करने के लिए एक राष्ट्रव्यापी सर्वेक्षण है। ठीक है, कि हमने जो भी एजुकेशन उनको प्रोवाइड की उसका रिजल्ट क्या रहा। N A S दो हज़ार इक्कीस का आयोजन केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, जिसे हम सी बी एस ई कहते हैं, उसके द्वारा किया गया। निर्देश शिक्षा मंत्रालय द्वारा, बट एक्चुअली में जो सर्वे किया गया किसके द्वारा किया गया, सी बी एस ई के द्वारा किया गया। ये प्रासंगिक पृष्ठभूमि के घटकों जैसे स्कूल पर्यावरण, शिक्षण प्रक्रिया और छात्रावास तथा पृष्ठभूमि के कारकों पर जानकारी एकत्र करता है। मैंने कहा ना कि सिर्फ इतना ही नहीं कि स्टूडेंट्स को मार्क्स कितने मिल रहे हैं, वहाँ पे स्कूल में एनवायरनमेंट कैसा है, वहाँ पे प्रोसीजर कैसे अपनाया जा रहा है, हॉस्टल में फैसिलिटीज कैसी हैं, ठीक है, और उसके अलावा बच्चों का बैकग्राउंड कैसा है, इन सारे पैमानों पर ये सर्वे होता है। ये जो पूरा सर्वे है सिर्फ हिंदी या इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में नहीं हुआ, करीब बाईस मीडियम्स की जो स्कूल्स हैं उनमें हुआ, यानी बहुत बड़े लेवल का सर्वे। तो मैंने कहा चौंतीस लाख स्टूडेंट्स के ऊपर ये सर्वे किया गया। ठीक है, और इसमें चार ग्रेड्स में ये सर्वे होता है, grade three, grade five, grade eight और ग्रेड टेन। ग्रेड थ्री और ग्रेड फाइव के जो सर्वे हैं उसमें लैंग्वेज, ई वी एस और जो गणित विषय है इनका आकलन किया गया कि इनमें परफॉर्मेंस कैसा रहा ग्रेड थ्री और ग्रेड फाइव में। ग्रेड एट में लैंग्वेज, साइंस, मैथ्स और सोशल साइंस इन सब्जेक्ट्स को रखा गया और ग्रेड टेन में language, science, maths, social science और स्पेशली इंग्लिश को रखा गया। तो इस तरह से ये चार ग्रेड्स में थ्री, फाइव, एट और टेन इसमें ये सर्वे कंडक्ट कराया गया। ठीक है, तो पहले सर्वे के बैकग्राउंड को समझिए, किसके निर्देश पर हो रहा है, कौन करवा रहा है, कितने लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया, यानी कितने लोगों पर ये सर्वे हुआ, क्यों ये सर्वे हो रहा है, कितने मीडियम्स में हो रहा है, इसका पर्पस क्या है। ठीक, समझ में आई बात। तो ये है नेशनल सर्वे ऑफ अचीवमेंट दो हज़ार इक्कीस, जो स्कूल शिक्षा की प्रभाव कितनी वो प्रभावी, कितनी इफेक्टिव है, इसके बारे में आकलन करता है और उसकी रिपोर्ट आई। अब इसमें क्या क्या बातें सामने आई उसकी एक डिटेल्ड रिपोर्ट मैं अब आपके सामने पेश करती हूँ कि क्या क्या मेन बातें इस पर निकल करके आई।
इस इस पर्टिकुलर सर्वे में स्टेट वाइज बताया गया कि कौन से स्टेट ने अच्छा परफॉर्म किया, कौन से स्टेट ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब जो स्टूडेंट्स हैं उनका परफॉर्मेंस कैसा रहा, अर्बन रूरल एरिया के जो स्टूडेंट्स हैं उनका परफॉर्मेंस कैसा रहा, अलग अलग जो क्लास की कैटेगरीज हैं वहां पर परफॉर्मेंस बेटर हुआ कि नहीं हुआ, ये सारी चीज़ों के आपको आंकड़े यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्योंकि बिल्कुल एक स्टैटिस्टिक्स है जो यहाँ पर मैंने आपको इस सर्वे का लेकर दिखाया है। तो सबसे पहले देखिए, कक्षा तीन के लिए छात्रों का राष्ट्रीय औसत प्रतिशत उनसठ परसेंट रहा, जो कक्षा पांच में दस परसेंट की गिरावट के साथ उनचास परसेंट रहा। ठीक है, मतलब थर्ड से लेकर फिफ्थ क्लास तक के आप देखेंगे कि जो एवरेज है परसेंटेज वो दस परसेंट गिर जाता है, उनसठ परसेंट थ्री के लिए और फिफ्थ के लिए उनचास परसेंट। इसमें कक्षा आठ में इकतालीस पॉइंट नाइन और फिर कक्षा दस में सैंतीस पॉइंट एट तक गिरावट आई, मतलब थ्री के लिए उनसठ, ठीक है, उसके बाद आपका एट्थ के लिए उनचास, फिर उसके बाद आपका सॉरी इसमें सबसे पहले याद रखिए कि थ्री के लिए उनसठ, फाइव के लिए उनचास, एट्थ के लिए इकतालीस पॉइंट नाइन और सैंतीस पॉइंट एट टेंथ क्लास। तो उनसठ परसेंट, फिर उनचास परसेंट, फिर इकतालीस पॉइंट नाइन परसेंट और सैंतीस पॉइंट एट परसेंट। ये इस तरह से आप देखेंगे गिरावट आती है औसत परसेंटेजेस में। जाहिर सी बात है ये गिरावट तो लाजमी है, इंडिया में बढ़ते एजुकेशन के अवेयरनेस के बावजूद आप स्कूल ड्रॉप आउट्स देखते हैं, आप परफॉर्मेंस में गिरावट देखते हैं, सिलेबस में वेरिएशन देखते हैं, तो ये चीज़ जाहिर थी। पर जो मार्जिन है वो इम्पॉर्टेंट है कि कितने मार्जिन में ये गिरावट आई। ठीक है, तो class three, class five, class eight और क्लास टेन। ठीक, प्रदर्शन में लगभग सभी विषयों पर गिरावट दर्ज की गई। ग्रामीण स्कूलों का प्रदर्शन उन्हीं राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के शहरी स्कूलों की तुलना में बहुत पीछे रहा। यानी ये रूरल अर्बन गैप को बताता है कि स्टेट के गांव में भी सर्वे हुआ, स्टेट के शहरों में भी सर्वे हुआ, और नेचुरल सी जो बात है जो आप आज हम आसपास हमारे देखते ही हैं कि गांवों के स्कूलों में जो परफॉर्मेंस दिखता है वो शहरों के स्कूलों से थोड़ा सा पीछे दिखता है। राज्य वही है, प्रणालियां वही हैं, सुविधाएं वही हैं, उसके बावजूद काफ़ी पीछे इनके परफॉर्मेंस देखने को मिले। साथ ही साथ अगर आप जातिगत आधार पर देखें तो सर्वे में ये भी पाया गया कि एस सी, एस टी और अन्य पिछड़ा वर्ग की श्रेणियों के जो छात्र हैं उनका प्रदर्शन जनरल कैटेगरी के जो छात्र हैं उनकी तुलना में काफ़ी कम रहा। तो जो आज हम रिजर्वेशन की बात करते हैं और उसे हम कहते हैं ना कि कहीं ना कहीं इस वर्ग को एक तरह का सोशल ट्रॉमा देखना पड़ा है और उसकी वजह से आप देखते हैं कि अभी भी बहुत बड़े पैमाने पे स्कूल लेवल पर ही ये वर्ग एजुकेशन में सामान्य वर्ग से पिछड़ा हुआ है, वो भी बात सामने आई। तो रूरल एजुकेशन भी थोड़ी सी अर्बन से पिछड़ी हुई है और जो आपका रिजर्व क्लास है उनके छात्रों का भी परफॉर्मेंस जो है वो सामान्य वर्ग से थोड़ा कम देखा गया है सर्वे में। ठीक है, उसके अलावा कोरोना काल में जो एजुकेशन दी गई, जिस भी माध्यमों से जो भी फैसिलिटीज़ दी गई, उसके ऊपर भी सर्वे हुआ कि महामारी के दौरान क्या कुछ सामने आया। तो महामारी के दौरान स्कूल बंद रहने की अवधि में घर पर सीखने के बारे में छात्रों की धारणा के अनुसार अठहत्तर परसेंट छात्रों ने इसे बहुत सारे असाइनमेंट के साथ बोझ बताया। आपने ये चीज़ें ऐसे ही कैजुअली सुनी पड़ी भी होंगी कि स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि भाई स्कूल ही चले जाते तो बेहतर है, ये तो घर पर ही लोग पढ़ा करके असाइनमेंट बहुत देते हैं। तो स्कूल में ऐसा था कि वन टू वन इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा था और सामने कोई एक होता ना कि इफेक्टिव काम नहीं हो पा रहा था, उनको पढ़ाने का काम नहीं हो पा रहा था, इसलिए उनको असाइनमेंट के बोझ तले दबा दिया गया। तो बहुत ज़्यादा असाइनमेंट दिए गए, आप सभी जानते, सभी के घर घर का हाल है, ये सब देखा गया, ठीक है। वो ज़रूरी भी था बच्चों को कनेक्ट करने के लिए, खाली समय में बच्चों को एजुकेशन से कनेक्ट करने के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं वो उतना फ्रूटफुल साबित नहीं हो रहा था, बच्चे इसे बोझ की तरह ले रहे थे। तो करीब अठहत्तर परसेंट जो बच्चे, उन लोगों ने कहा कि ये पूरे लॉकडाउन के दौरान असाइनमेंट जो है वो बहुत बड़ा बोझ था उनके ऊपर, ठीक है। अधिकांश राज्यों ने समग्र राष्ट्रीय स्कोर से काफी नीचे के स्तर पर प्रदर्शन किया। मैक्सिमम ये जो आप स्कोर देख रहे हैं उससे काफी कम मैक्सिमम स्टेट्स का परफॉर्मेंस है, लेकिन कुछ स्टेट्स हैं जो हम हमेशा से जानते हैं कि एजुकेशन में अग्रणी है, जैसे कि केरला, राजस्थान, महाराष्ट्र, पंजाब। यहाँ का परफॉर्मेंस नेशनल एवरेज से भी ऊपर है। बाकी सारे स्टेट्स का नेशनल एवरेज से कम है, बट इन चार राज्यों का, केरल, राजस्थान, महाराष्ट्र, पंजाब का नेशनल एवरेज से ऊपर है, ठीक है। और राष्ट्रीय औसत की तुलना में आठवीं और दसवीं कक्षा में दिल्ली का प्रदर्शन बेहतर था। मतलब खासतौर पे एट्थ और टेंथ ग्रेड में अगर आप देखें नेशनल एवरेज के हिसाब से, तो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस जो था वो दिल्ली का था। तो दिल्ली का एजुकेशन सिस्टम है ही अच्छा, हम सभी जानते हैं, और वो सर्वे में देखने को भी मिलता है, ठीक। और पंजाब ने कक्षा तीन, पांच और आठ के सभी विषयों में सर्वोच्च अंक प्राप्त किए, ठीक। तो जितने ग्रेड्स आपने देखे तो थ्री, फाइव और एट में पंजाब, और बाकी ओवरऑल परफॉर्मेंस में टेंथ तक के दिल्ली टॉप पर रहा। तो ये कुछ स्टेट्स थे जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, बाकी स्टेट्स का जो परफॉर्मेंस है नेशनल एवरेज से काफी कम रहा, ठीक है। समझ में आया? देखिए आपको जब एसेज वगैरह लिखने के लिए आते हैं ना, इस बार के मेंस में भी आपने एसेज देखे होंगे, तब आपको समझ में आता होगा कि साढ़े सात सौ शब्द जब आपको लिखने रहते हैं, सिर्फ थ्योरी से नहीं बनता, आपको आपके एसे को आपके फैक्ट से, स्टैटिस्टिक्स से एनरिच करना पड़ता है, तब जाकर अच्छे मार्क्स मिलते हैं। तो कोई भी ऐसी चीज जैसे कि भारत में शिक्षा का परिदृश्य, छत्तीसगढ़ में शिक्षा का परिदृश्य, ये तो एक कॉमन टॉपिक होता ही है ऐसे का। अगर कुछ ऐसा लिखना हो और आप कोई सर्वे लिखना चाहते हैं तो इस तरह के जो भी सर्वे होते हैं उसके आंकड़े लिख दीजिए, आपके आंसर को एक फैक्चुअल सपोर्ट, एक स्टैटिस्टिकल सपोर्ट मिल जाएगा और आंसर में मार्क्स बहुत अच्छे मिलेंगे।
तो ये सारे टॉपिक ज़्यादातर आपके ऐसे के काम आते हैं। साथ ही साथ अगर कोई सर्वे या योजनाएं आती हैं तो आपका मेंस का जो इकोनॉमी का पेपर होता है उसमें आपके काम आता है, ठीक है। तो ये पहलू जो है अलग अलग तरीके से, चाहे इंटरव्यूज हैं वहां पर ये चीज़ें पूछी जाती है क्योंकि एजुकेशन से रिलेटेड सर्वे है, इंटरव्यूज हो गए, ऐसे हो गए, या फिर आपका नॉर्मल योजनाओं से संबंधित क्वेश्चंस हो गए, या फिर प्रीलिम्स में बिल्कुल फैक्चुअली कि ये सर्वे किसने क्यों कंडक्ट करवाया था। डिटेल ऑफ this आना भी मुश्किल है, पर फिर भी ये कंडक्ट क्यों होता है, किसने किसके द्वारा करवाया गया, कितने वर्षों की रिपोर्ट है, इस तरह के क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ सकते हैं। लेकिन बाकी सारी चीज़ें इसके स्टैटिस्टिक जो हैं वो ऐसे में काम आते हैं, कुछ मेंस के पेपर में और इंटरव्यू में आपके काफ़ी काम आते हैं, इसलिए पूरे नोट्स को बना करके रखें आप, ठीक है। समझ में आ गई। तो ये तो हो गई डायनेमिक पार्ट इस पूरे सर्वे रिपोर्ट की। अब कुछ बातें क्योंकि शिक्षा से संबंधित चल रही है सर्वे की, तो भारत में शिक्षा की स्थिति के संवैधानिक प्रावधानों को भी देख लेते हैं। तो भाई सब जानते हैं, उस चीज़ को मैं बस रीइटरेट कर रही हूँ कि भारतीय संविधान का जो भाग चार है, जिसे हम डी पी एस पी कहते हैं, directive principle of state policies, उसके आर्टिकल पैंतालीस में एजुकेशन को बढ़ावा देने की राज्यों की कोशिशों पर बल दिया गया है। कहा गया है आर्टिकल पैंतालीस में कि भाई राज्य कोशिश करे कि प्राथमिक शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए, और शिक्षा का अधिकार आने से पहले उसमें यह भी था कि छह से चौदह साल के बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिलवाई जाए। फिर आप जानते हैं कि छह से चौदह साल के बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिलवाने की जो बात कही गई उसे छियासी अमेंडमेंट के जरिए लागू कर दिया गया, और फाइनली दो हज़ार नौ में आर टी ई यानी राइट टू एजुकेशन आया, जिससे लोगों को मुफ्त शिक्षा छह से चौदह साल की कैटेगरी में मिलने लगी। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ हम संविधान में पढ़ते हैं। जब कोई ऐसी सर्वे होती है, कोई योजना आती है, तो वो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट जो उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड है संविधान का, वो हाईलाइट हो जाता है। इसलिए मैंने इस चीज़ को यहाँ पर बताया। तो आर्टिकल पैंतालीस एजुकेशन से रिलेटेड एक डायरेक्टिव प्रिंसिपल, नीति निदेशक तत्व, ये याद रखें। दूसरा याद रखें, छियासी अमेंडमेंट से राइट टू एजुकेशन एक्ट एक संशोधन आया था जिसके जरिए आर्टिकल इक्कीस ए जोड़ा गया और फाइनली अधिनियम बन के दो हज़ार नौ में आया था, ठीक है। साथ ही साथ एक पॉइंट और याद रखें कि जो बयालीसवां संशोधन था, कब का, उन्नीस सौ छिहत्तर का, जिसे हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, हम जानते हैं उसमें बहुत सारे परिवर्तन किए गए थे। उसमें से एक इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट एजुकेशन में भी हुआ था। एजुकेशन जो पहले सिर्फ स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य सूची का विषय वस्तु था, उसे समवर्ती सूची यानी कॉन्करेंट लिस्ट में शामिल कर दिया गया। इस तरह से एजुकेशन के ऊपर पहले सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट्स कानून बना पाती थी, लेकिन अब जब से ये संशोधन हुआ है तब से सेंटर और स्टेट दोनों का अधिकार है एजुकेशन पर कानून बनाने का। इसलिए चाहे सर्वे करवाने हो चाहे लॉज बनाने हो, ये काम सेंटर भी करती है और स्टेट भी करती है, क्योंकि अब वो समवर्ती सूची में। तो ध्यान रखिएगा इसके बैकग्राउंड। पहले आप याद रखेंगे आर्टिकल ठीक, उसके बाद आप याद रखेंगे इससे संबंधित संशोधन जो कि है बयालीसवां संशोधन, एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट और दो हज़ार नौ का ये एक्ट जो राइट टू एजुकेशन के तहत आया था। इस दो हज़ार नौ के एक्ट के तहत समाज के वंचित वर्गों को पच्चीस परसेंट आरक्षण भी अनिवार्य किया गया है। तो जो रिजर्वेशन है एजुकेशन में पच्चीस परसेंट का, वो दो हज़ार उन्नीस के जरिए ही आया था, याद रखें। ठीक है, तो भारत में शिक्षा की स्थिति पर आप ये कुछ बातें संविधान के स्टैटिक पोर्शन में याद रखेंगे, बाकी डायनेमिकली वो सब जो मैंने इससे पहले बताया। ठीक, I hope आपको समझ में आया। चलिए अब हम मूव करते हैं दूसरी न्यूज पर। सेकेंड न्यूज है नदी तीन गुवाहाटी में आयोजित की गई। तो अभी आपको मैंने न्यूज एट अ फ्लैश में बताया इस शब्द का फुल फॉर्म जो है वो है natural allies in development and interdependence. It is an Asian confluence river conclave, यानी एशियाई संगम नदी सम्मेलन है ये। नाम में नदी है तो इसका मतलब आपको समझ में आ रहा होगा कि इस कॉन्फ्लुएंस का, इस ग्रुप का, इस डायलॉग का, इस मीटिंग का लेना देना कुछ ना कुछ नदी से, नदी। ठीक, तो दरअसल ये नदी का जो फुल फॉर्म है वो है natural allies and development interdependence, but ये ऐसे कुछ एरियाज का समूह है जहां पर तीन मेन नदियां बहती है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना। गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना बेसिन के इर्द गिर्द जितने क्षेत्र हैं उनका जो ग्रुप है उसको हम नदी कहते हैं। ठीक है, इस पर्टिकुलर नदी के पहले दो डायलॉग्स हो चुके हैं, यानी कि इस पर्टिकुलर ग्रुप जो कि इस बेसिन के इर्द गिर्द के राज्यों का समूह है उनके पहले दो डायलॉग्स हो चुके हैं, जो कि शिलोंग में और ढाका में आयोजित किए करवाए गए थे, शिलोंग और ढाका। और अभी जो गुवाहाटी में आयोजित किया गया ये इसका तीसरा संस्करण है। ठीक है, तो एशियन रिवर कॉन्फ्लुएंस इंडिया और उसके अलावा साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया के कुछ ऐसे राज्य और कंट्रीज जो कि नदी के इर्द गिर्द घिरे हुए हैं, उनका पूरा ये ग्रुप है जिनके बीच में अक्सर इस पर्टिकुलर पूरे क्षेत्र में अलग अलग एरियाज को लेकर बातचीत होती है। उन एरियाज का जो लेना देना है वो फाइव सी से है, वो है connectivity, culture, commerce, conservation and collaboration. यानी नदियों के इर्द गिर्द वाले क्षेत्रों में कनेक्टिविटी को नदी मार्ग से कैसे बढ़ाएं, वहाँ की संस्कृति को कैसे बचाएं, वहाँ पे ट्रेड एंड कॉमर्स को कैसे बढ़ावा दें, वहाँ पे प्रकृति और नदियों का जो कंजर्वेशन है वो कैसे करें, और कैसे वहाँ पे आपसी कोलैबोरेशन स्थापित की जाए। यानी किसी एक मुद्दे को लेकर नहीं है, ये वाला डायलॉग ये काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर है। ये ट्रेड एंड कॉमर्स पर से भी आधारित है, ये कल्चर पर भी आधारित है, ये नदी मार्ग की कनेक्टिविटी पर भी आधारित है, ये नदी और जो अभी आपके वाटर रिसोर्सेज है उनके कंजर्वेशन से रिलेटेड आधारित है। बट उसमें कॉमन बात यह है कि ये उन क्षेत्रों का समूह है या उन क्षेत्रों के बीच की वार्तालाप है जो कि गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना बेसिन के इर्द गिर्द वाले क्षेत्र हैं। समझ में ये बात? ठीक है। तो इसका ये तीसरा डायलॉग था, यानी कि तीसरा संस्करण था। इसके पहले जैसे कि मैंने कहा शिलोंग और ढाका में सम्मेलन हो चुके थे। इस बार ये गुवाहाटी में आयोजित किया गया और भारत के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, इन्होंने इसको उद्घाटन किया। निर्मला सीतारमन जो है उन्होंने वैलेडिक्टरी स्पीच दिया और उद्घाटन जो किया वो डॉक्टर एस जयशंकर ने किया। ये नदी थ्री नाम का जो कॉन्फ्लुएंस है ये अट्ठाईस और उनतीस मई को गुवाहाटी में आयोजित किया गया। इसका जो मेन गोल जिस पर पूरी इस बात की बात इस बार की बातचीत आधारित थी वो ये था to articulate and activate the collective vision of sub-regional cooperation in Bay of Bengal and Southeast Asia, keeping Northeast India and Assam at the epicenter of activities. तो देखिए Bay of Bengal और Southeast Asia, ठीक, Bay of Bengal और Southeast Asia में जितने भी देश आते हैं उनके जितने छोटे छोटे प्रांत हैं, जैसे हमारे यहाँ बे ऑफ बंगाल के ऊपर जो पूरा हमारा प्रांत है वो है नॉर्थ ईस्ट, और नॉर्थ ईस्ट में हमारे इकोनॉमिक वजह से अगर सबसे इम्पोर्टेंट कोई प्रांत है तो वो है असम। ठीक है, तो असम को फोकस करते हुए और बाकी नॉर्थ ईस्ट स्टेट को फोकस करते हुए इन पांच एक्टिविटीज को बढ़ावा देना, ये इस बार के डायलॉग की मेन थीम थी। मैं दोहराती हूँ, मैंने कहा कि बे ऑफ बंगाल और साउथ ईस्ट एशिया में जितनी कंट्रीज आती हैं, जो आप खासतौर पे गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना बेसिन के इर्द गिर्द आती हैं, उनका सब रीजन यानी कि उसके अंदर के जो छोटे छोटे क्षेत्र या राज्य हैं उनमें ये पांच चीजों को बढ़ावा देना इनका मेन फोकस है। और इस बार खासतौर पे असम और असम के अलावा इंडिया के जितने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं उसको फोकस करा गया, क्योंकि आप जानते हैं गुवाहाटी असम में ही है, तो गुवाहाटी में ये कॉन्फ्रेंस रखी गई, तो असम में किस तरह का डेवलपमेंट इन पांच क्षेत्रों में किया जाए और साथ ही साथ नॉर्थ ईस्ट के जो दूसरे राज्य हैं वहां पर कैसे डेवलपमेंट किया जाए जो कि इन नदियों के बेसिन के इर्द गिर्द आते हैं, उस पर इस पर चर्चा हुई थी। ठीक है, समझ में आई बात क्या है ये? तो नदी तीन नाम का एक नेगोशिएशन हुआ, एक डायलॉग हुआ, एक कॉन्फ्रेंस हुई जो कि एशियन कॉन्फ्रेंस रिवर कॉन्क्लेव है, यानी कि एशिया संगम नदी सम्मेलन, जो कि इन पर्टिकुलर तीन नदियों के इर्द गिर्द जो क्षेत्र हैं वहाँ के जो सब रीजन्स हैं, वहाँ के जो राज्य, वहाँ के क्षेत्र हैं, उनमें कनेक्टिविटी, कल्चर, कॉमर्स, कंजर्वेशन और कोलैबोरेशन वाले एरियाज को बढ़ावा कैसे दिया जा सके, उस पर बातचीत होती है। ये तीसरा संस्करण था, पहला दोनों शिलोंग और ढाका में। एस जयशंकर जो विदेश मंत्री, उन्होंने उद्घाटन किया। अट्ठाईस और उनतीस मई को ये आयोजन दो दिवसीय हुआ।
ठीक है, that is it, all you need to know about this news is that much only. इसका बहुत ज़्यादा आपको बैकग्राउंड खींचने की ज़रूरत नहीं, ठीक है। बस चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला जो न्यूज़ है it is related to International Day of United Nation Peace Keeper. अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र संघ शांति रक्षक दिवस मनाया गया भाई उनतीस मई को। उनतीस मई को यूनाइटेड नेशन का एक ऑर्गन है, यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग कहते हैं हम उसे, या ब्लू हेलमेट बोलते हैं, ब्लू हेलमेट्स, क्योंकि इसके जो सदस्य होते हैं वो लोग ब्लू कलर का हेलमेट पहनते हैं, जैसे कि आप इस तस्वीर में देख पाते हैं। तो ये यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग यानी कि शांति रक्षकों का एक पूरा ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन का, जिन्हें ब्लू हेलमेट्स कहा जाता है, उनको डेडिकेट करके उनतीस मई को इनका दिवस मनाया गया। ध्यान रखें कि यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग की स्थापना सन उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी, आज से सतहत्तर साल पहले, ठीक है। और इनका जो मेन काम है यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग का वो ये है कि जब भी कोई एरिया में युद्ध की कंडीशन होती है, युद्ध हो जाता है, तो वहां पे शांति व्यवस्था को पुनर्स्थापित कैसे किया जाए। मैं दोहराती हूँ, मैंने कहा कभी भी कहीं युद्ध हो जाता है, कोई टेंस कंडीशन होती है, कोई संघर्ष होता है और वो पूरा एरिया यूनाइटेड नेशन के अधीन आता है, यूनाइटेड नेशन की जितने सदस्य देश हैं उनमें आता है अगर वो क्षेत्र, तो यूनाइटेड नेशन की जो पीस कीपिंग फोर्स है, शांति रक्षक जो हैं, वो वहां पर जाके युद्ध उपरांत वहां पे शांति व्यवस्था को बहाल करने की कोशिश करते हैं। वहां पे रूल ऑफ लॉ यानी कि आपका जो विधि का शासन उसे स्थापित करने की कोशिश करते हैं, न्याय स्थापित करने की कोशिश करते हैं, लोगों को लोगों का जो माइग्रेशन हो रहा है उस पर नज़र बनाए रखते हैं, उनका सोशल और इकोनॉमिक जो लॉस हुआ है उसे रिकवर करवाने की कोशिश करते हैं, वहाँ पे ऐसी ऐसी स्कीम्स लाते हैं जिससे उन लोगों का सोशल डेवलपमेंट हो सके, उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सके। तो ये पीस कीपिंग फोर्स में सिर्फ और सिर्फ आर्मी वाले होते हैं ऐसा नहीं है, इसमें आर्मी भी होते हैं, इसमें पुलिस वाले भी होते हैं, इसमें सिविल पर्सनल्स भी होते हैं, मतलब अलग अलग रोल निभाते हैं ये लोग। कोई लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करवाता है वहाँ पे, कोई उन लोगों को न्याय दिलाता है, कुछ एन जी ओज होते हैं, कोई उन लोगों की रक्षा करता है। तो ऐसे मल्टीपल बैकग्राउंड के लोग रहते हैं, कुछ आर्मी के रहते हैं, कुछ पुलिस ऑफिसर रहते हैं, कुछ कॉमन सिविलियन लोग रहते हैं जो इस पीस कीपिंग में शामिल किए गए, ठीक है। इन सबको जो यूनिफॉर्म दिया गया उसमें इनका मेन यूनिफॉर्म है ये ब्लू कलर का हेलमेट, इसलिए इन लोगों को ब्लू हेलमेट्स बोला जाता है, ठीक। तो बहरहाल इन पर्टिकुलर लोगों को यानी ब्लू हेलमेट्स को ये दिन डेडिकेट किया गया जो है उनतीस मई। तो उनतीस मई को United Nation peace keeping day मनाया गया, जो कि वर्दीधारी और नागरिक कर्मियों के योगदान को श्रद्धांजलि देने के लिए मनाया गया।
ध्यान रखें कि उन्नीस सौ अड़तालीस से यूनाइटेड नेशन क्या कर रहा है, जितने भी पीस कीपिंग के कार्यों में इनके लोगों ने जान गंवाई है अपनी, उनको श्रद्धांजलि देता है। तो नाइनटीन फोर्टी एट से करीब करीब बयालीस सौ लोगों ने इस पीस कीपिंग मिशन में अपनी जान गंवाई। पिछले ही साल अगर आप देखें तो करीब एक सौ पैंतीस कर्मियों की इसमें जान चली गई, क्योंकि ये काफ़ी सेंसिटिव एरियाज में ये लोग काम करते हैं और इस वजह से हर साल उनतीस मई को ये दिवस मनाया जाता है। ध्यान रखें twenty ninth of May. United Nation peace keeping क्या है, ऐसे के लिए भी याद रखें और पेपर सेवन के लिए भी याद रखें। और उनतीस मई को ये डे मनाया जाता है, ये प्रीलिम्स के लिए याद रखें, ठीक है। उसके अलावा इस बार की जो मेन थीम थी जो प्रीलिम्स में पूछी जा सकती है वो है people peace progress the power of partnerships. People peace progress यानी लोग, शांति और प्रगति, the power of partnership यानी कि जितनी पार्टनरशिप्स हैं जो बायलेटरल या मल्टीलेटरल देशों के बीच में पार्टनरशिप्स होती हैं, उससे किस तरह से हम लोगों में शांति व्यवस्था को दोबारा बहाल करवा सकते हैं देशों में, इस चीज़ को रिकग्नाइज करने के लिए इस बार की थीम रखी गई है कि किस तरह से पार्टनरशिप अपने आप में एक बहुत बड़ा आ, कह सकते हैं बल प्रोवाइड करती है पीस कीपिंग के कार्यों में। कहता ना कि भी अकेले अगर एक देश कोई कार्य कर रहा है, वही अपने लोगों को भेज रहा है तो बात अलग है, लेकिन जो ग्लोबल पार्टनरशिप्स कंट्रीज के बीच में हो रही है उसका क्या इंपॉर्टेंस है, उस चीज़ को इन लोगों ने इस बार फोकस किया। तो इस बार की थीम आप याद रखेंगे खासतौर पर और ईयर याद रखेंगे कि उन्नीस सौ पैंतालीस में बनी थी। उन्नीस सौ अड़तालीस से जितने लोग शहीद हुए उनको श्रद्धांजलि दी जाती है और उनतीस मई को हर साल मनाया जाता है, ठीक है। That is it. इस न्यूज़ के बारे में इतना ही। बढ़ते आगे हम आज की लास्ट न्यूज़ में। आपको बताया था मैंने कि जो क्वाड समिट हमने लास्ट वीडियो में कवर की थी, उस दौरान मैंने आपको बताया था कि जितने भी उसमें पार्टिसिपेंट्स थे उनके बीच में बायलैटरल नेगोशिएशंस भी हुए थे, यानी कि द्विपक्षीय वार्ताएं भी हुई थी। भारत ने भी जापान के साथ एक द्विपक्षीय वार्ता की जिसमें कई चीज़ों पर आम सहमति बनाई गई, कई चीज़ों पर आगे की राह तय की गई थी। तो बस उसी से रिलेटेड कुछ की पॉइंट्स यहाँ पर आज आपके सामने प्रस्तुत है कि क्या क्या उस द्विपक्षीय जो वार्ता थी उसके परिणाम निकल कर आते हैं, ठीक है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जापान के उनके काउंटर पार्ट फुमियो किशिदा जो है उनके बीच में बायलैटरल समिट हुई थी और उसके बाद से इन दोनों ही जगह के जो डिप्लोमेट्स हैं उनके जरिए बहुत सारी बायलैटरल की पॉइंट्स, बहुत सारी अग्रीमेंट्स, बहुत सारी आम सहमतियां निकल करके आती हैं इंडो जापान रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करने से संबंधित। तो क्या क्या की पॉइंट्स हैं एक बार हम इसे देख लेते हैं। जापान भारत में सार्वजनिक एवं निजी निवेश तथा वित्त पोषण हेतु पांच ट्रिलियन येन निवेश करेगा। आप जानते हैं कि जापान का जो कैपिटल है, जापान की जो करेंसी है सॉरी, वो है येन।
अट्ठाईस ट्रिलियन येन का फाइनेंसिंग करेगा ये पब्लिक और प्राइवेट प्रोजेक्ट्स पे, ठीक है, पहले इस चीज पर। दूसरा, भारत और जापान रक्षा विनिर्माण सहित द्विपक्षीय सुरक्षा एवं रक्षा सहयोग के बढ़ावा देने हेतु सहमत हुए। आप ये जो हेडिंग पढ़ रहे हैं कि पर्टिकुलर जो आपकी द्विपक्षीय वार्ता हुई वो खासतौर पर बायलैटरल सिक्योरिटी और डिफेंस से संबंधित थी, तो उसके कई पैमानों पर इसमें आम सहमति बनाई गई कि किस तरह से डिफेंस को ये लोग बढ़ाएं और एक दूसरे की सिक्योरिटी पे भी योगदान दें। तीसरी बात, भारत ने गति शक्ति पहल, इनकी गति शक्ति योजना भारत की जो है, के माध्यम से व्यापार करने में आसान और रसद में सुधार के लिए उठाए गए कदमों पर जोर दिया तथा जापान से भारत में जापानी निवेश में वृद्धि हेतु आग्रह किया। हम जानते हैं कि जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, चाहे वो ट्रेन हो चाहे बाकी और माध्यम, उसमें जापान काफ़ी ज़्यादा अग्रणी है, खासतौर पर टेक्नोलॉजिकली। हम सभी इस चीज़ से वंचित नहीं है जानकारी से कि जापान जो है खासतौर पर ट्रेन और बाकी जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है उसमें टेक्नोलॉजिकली बहुत एडवांस्ड है। तो इंडिया में भी गति शक्ति पहल मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट को डेवलप करने के लिए की गई है। उस पहल के तहत ही हम चाहते हैं कि जापान हमें टेक्नोलॉजिकल और दूसरे तरह का सपोर्ट दे, तो जापान ने भी इसमें अपनी सहमति दी है, ठीक है। अगला पॉइंट है, वे हरित हाइड्रोजन सहित स्वच्छ ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग को और बढ़ाने पर भी सहमत हुए। तो वैकल्पिक ऊर्जा या आपके ऑल्टरनेट सोर्सेज ऑफ एनर्जी से भी रिलेटेड आपने पिछले कई वीडियोस में देखा होगा, हमारे जब भी कोई दूसरे देशों के साथ आपके बायलैटरल नेगोशिएशंस होते हैं उसमें एक मुद्दा हमेशा से ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज होता है। तो वैश्विक तौर पर जितने भी आपकी मल्टीलेटरल और बायलैटरल बैठकें हो रही हैं ना, उसमें हर जगह ये गुंजाइशें तलाशी जा रही हैं कि किस तरह से हम कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी की जगह जो ऑल्टरनेट सोर्सेज ऑफ एनर्जी हैं उस पर निर्भरता बढ़ाएं और जिनके पास इन चीज़ों का भंडार है वो किस तरह से दूसरे देशों की मदद कर सकते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही ग्रीन हाइड्रोजन या हरित हाइड्रोजन एक तरह का ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी है जो कि जापान जिस टेक्नोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड है, और हमने ये कहा कि आप हमें भी इस तरह के सपोर्ट को दीजिए और जापान ने इसमें सहमति जताई है, ठीक है। It is a form of like pure energy in an alternate form of energy. ठीक, दोनों ही इस बात में सहमत हैं कि Bharat Japan Act East Forum Bharat के पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास को प्राथमिकता देने में उपयोगी रहा। तो आपको मैंने और दो तीन, जैसे कि अभी मैंने आपको जो नदी कॉन्फ्रेंस बताया उसमें भी नॉर्थ ईस्ट रीजन को डेवलप करने की बात हो रही थी। इसके पहले भी मैंने आपको कुछ और न्यूज़ बताई थी जिसमें नॉर्थ ईस्ट के ऊपर फोकस किया गया था, और यहाँ पर भी ये जो फोकस है one of the key points of the dialogue जो हमेशा से हमारे और जापान के बीच में रहता है वो ये कि हमारे यहाँ के नॉर्थ ईस्ट रीजन को कैसे डेवलप किया जा सके। हम अपने उन पड़ोसी देशों से जो कि नॉर्थ ईस्ट के इर्द गिर्द हैं हमेशा ये उम्मीद करते हैं कि हमारे नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में वो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करें ताकि उस क्षेत्र का भी विकास हो सके। ठीक, ख़ास तौर पर इंडिया और जापान दोनों का एक तरह का लुक ईस्ट नाम की पॉलिसी है जिसमें वो पूर्वी और देश के पूर्वी और पूरे एशिया के पूर्वी देशों की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं और जो भी अल्पविकसित क्षेत्र है उनको विकसित करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो पर्टिकुलर इस इंडिया जापान के एक्ट इस फोरम के तहत हमने ये माना कि हमारे नॉर्थ ईस्ट रीजन को इससे काफ़ी फायदा हुआ और हो रहा है और हम ये उम्मीद करेंगे कि आगे भी होगा। ठीक है, सो that is it. इतनी कुछ बातें आपको ये बायलेटरल जो डायलॉग है इससे रिलेटेड याद रखनी है। बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड पर ना जाएं आप, याद रखिए कि क्वाड सम्मेलन के बाद एक तरह की बायलेटरल जो बातें हुई थी उसमें ये कुछ चीज़ें निकल कर आती हैं जो प्रीलिम्स में ऑब्जेक्टिव के लिए ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा स्टैटिक पार्ट इसका कुछ और है नहीं। Fine, so that is it. इतनी ही चीज़ें थी जो आज की इस सेशन में मुझे कवर करनी थी। तीन चार इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं, बहुत ज़्यादा अपॉइंटमेंट्स, बहुत ज़्यादा कोई दूसरे बड़ी सबमिट्स हुई नहीं, जब होंगी तब हम उसे कवर करेंगे। फिलहाल मैंने आपको साथ ही साथ बताते गई हूँ कि कौन कौन से पेपर में और प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के कौन कौन से हिस्सों में इन चीज़ों की उपयोगिता है, किस तरह से उपयोगिता है। आप इन सभी चीज़ों पर ज़रूर गौर करें और पैरेलली अपने नोट्स तैयार करते रखते जाएँ। धीरे धीरे जाकर अगले साल तक आपके पास काफ़ी सारी चीज़ों पर काफ़ी डिटेल नोट्स हो जाएंगे और ये आपको कई तरह के कई तरह के एग्जाम्स में हेल्प करेगा। ठीक है, आज के सेशन में इतना ही। Thank you so much.